सत्यमेव जयते 2 में जॉन अब्राहम क्या एक्शन के मामले में हल्क का भी रिकोर्ड तोड़ देंगे जॉन अब्राहम सत्यमेव जयते के अलावा और किन किन फिल्मों में निज़र आएंगे नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है गरीमा तोमर आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टोडियोज की एक और नई वीडियो में कोरोना वाइरस और लोगडाउन के कारण कॉमन पीपल के जीवन के अलावा पूरे बॉलिवुड का काम भी अस्वियस्ट हुआ है और फिल्मों की शूटिंग तक पोस्पोन हो गई थी लेकिन अब धीरे धीरे फिर से मामला पटरी पराता नजर आ रहा है इस समय जॉन अबराहम की धमाकेदार फिल्म सत्यमिव जैते टू को लेकर खबर सामने आई है As you all know की इस सिरीज की पहली फिल्म काफी जादा हिट हुई थी काफी जादा लोगों ने पसंद किया था चाहे वो जॉन अबराहम का कैरेक्टर हो चाहे वो उनकी देश भक्ती हो हर किसी चीज को लोगों ने काफी जादा सराहा था और अब इस फिल्म के सेकेंड पार्ट की यानि सत्यविव जैते टू की शूटिंग फिर से शुरू होने जा रही है ये हम नहीं कह रहे हैं इस बात की जानकारी खुद फिल्म के निर्माता मिलाब जावरी ने ट्वीट करते हुए दी है दर असल उन्होंने दो तस्वीरे शेयर की हैं जिसमें जॉन अब्राहम और वो खुद भी नज़र आ रहे हैं इस फिल्म में एजन लीड अक्टरिस दिव्या खोसला नज़र आएंगी जो याद पिया की आने लगी गाने से काफी ज़दा पॉपुलर हुई थी या यूँ कहें कि इस गाने के बाद उनके करियर को एक फिर से उडान से मिल गई एक पहचान मिल गई और अफ इस फिल्म में वो लीड अक्टरिस के तौर पर नज़र आएंगी वहीं भूशन कुमार के बैनर तले बन रही ये फिल्म दो आक्टूबर को रिलीज होने वाली थी लेकिन जैसा कि आप जानते हैं लॉकडाउन और कोरोना के चक्कर में डेफिनिटली इस फिल्म की रिलीज डेट में कुछ न कुछ तो चेंजिस आएंगे ही क्योंकि अभी नहीं पता ये प्रॉसेस कितना लंबा चलने वाला है वहीं जॉन अपराहम ने इंस्टाग्राम पर इस तस्वीर को शेर जरूर किया है और साथ ही लिखा भी है कि बेंचमार्क सेट बाई एड़ रेट मिलाब जाविरी वर कट आउट फो मी डियूरिंग दिस ब्रेक जोन की फोटोशोप तस्वीर काफी जादा पसंद की जा रही है दर्शको को काफी जादा अच्छा लग रहा है उनका ये लुक वही पिछली फिल्मों में अपने एक्षन से जोन अबराहम ने दर्शको काफी जादा इंप्रेस किया था उनकी बॉड़ी काफी जादा हाइलाइटेड है और उनकी हाइट हो उनके लुक्स हो सब कुछ बहुत ही धमागेदार लगते हैं और जब वो एक्षन करते हैं तो उनकी बॉड़ी उनके एक्षन से काफी जादा करनेक कर पाती है या यूं कहें कि एक तरह से Avengers का जो Hulk है वो उनकी जलक उसमें नजर आती है तो वही सत्यमेव जैते 2 में इसलिए इस बार Action का दो गुना डोज मिलने वाला है और कहीं न कहीं Hulk से उनको compare भी किया जा रहा है इसके अलावा John Abraham की फिल्मों की बात करें तो वो Attack को लेकर भी काफी ज़्यादा चर्चा में है इस फिल्म को डिरेक्टर लक्षे राज सिंग आनन बना रहे है इसके अलावा वो मुंबई सागा फिल्म का भी हिस्सा बनने जा रहे है तो अब सबकी नजर सत्यमिल जैते 2 पर है कि क्या सत्यमिल जैते की तरह ही ये फिल्म भी धमाल मचा पाएगी क्या जॉनर परहम अपनी एक्टिंग और अपनी देशभक्ती से फिर से दर्शको को इंप्रेस कर पाएंगे या नहीं और यह भी एक्टिंग ऑपनी एक्टिंग के जॉनर को जो जो जींड किया था क्युकि शुृुर्वात के में उन्हों ने कहीं इरोटिक फिल्मों में काम किया हैусे के किया लेकिन. आज वो तेय्म भात्ति फिल्मों के लिए जाने जाते हैं और ऐसा होता भी है, जब कोई actor एक ही जोनर को पकले रहता है और एक ही तरह का रोल करेकर प्ले करता है, तो दर्शक उसे एक पॉइंट तक तो पसंद करते हैं लेकिन फिर उन्हें भी कोई ना कोई चेंजिस तो चाहिए होता है उसके कारेक्टर में क्यूंकि आजकल ओडियन्स वेल एजुकेटिड है और वो कॉंटेंट बेसिस फिल्में देखना पसंद करती हैं तो ऐसे में जॉ तो आप कितना एक्साइटेड हैं जॉन अब्रहम के इस फिल्म को लेकर और आपको क्या लगता है क्या हल्क को एक्शन के मामले में जॉन अब्रहम तककर दे पाएंगे नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं यह वीटियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और देखते रहिए हमारा चैनल वालिग्राइज